तो चलिए दोस्तों, आज के इस lecture में हम लोग यूपीपीएससी के जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो आप लोगों के डिमांडेड क्वेश्चंस हैं, आप लोग जो डिमांड कर रहे थे कि ऑर्गेनिक पेपर का सॉल्यूशन कराना है, तो यहाँ पे जो हम लोग उसी को डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे जितने भी मोस्ट important questions हैं, मोस्ट important named reactions हैं, important topics हैं, वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जितने भी, क्योंकि ये रिएक्शंस आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, इसमें से कोई, इसमें से दो तीन तो रिपीट होना ही होना है, बिल्कुल फिक्स है, ठीक है। तो यहाँ ये इसको हम लोग कवर कर लेंगे। उसके साथ साथ मैंने क्या किया है, इसका जो है पीडीएफ फॉर्म में बिल्कुल सॉल्यूशन डाल दिया हर एक मैकेनिज्म का, रिएक्शंस का। उसके साथ साथ आप लोगों को करना क्या है, जितने भी यूपीपीएससी के previous year question paper हैं आप लोगों को वही सॉल्व करना है, क्योंकि हमें पता है कि चाहे वो ashrampaddhati हो, चाहे वो जीआईसी में, चाहे जीआईसी का हो, दोनों ही फर्स्ट बार पेपर हो रहे हैं, ठीक है, दोनों ही फर्स्ट टाइम हो रहे हैं। तो इसके हम मैंने बताया था कि यहाँ से क्वेश्चन भी कहाँ से आएंगे, जो यूपीपीएससी प्रीवियस करा रही है दूसरे सेट के, ठीक है, वहाँ से उठाए जाएंगे सीधे सीधे। तो आप लोगों को सीधे सीधे क्वेश्चन वहीं से देखने को मिलेंगे, तो आप लोग अच्छे से इसको प्रैक्टिस कर लीजिए। उसके साथ साथ जो है मैं जो हिंदी का जो सीरीज़ था, हिंदी की सीरीज़ में मैं कंटिन्यू किया हुआ हूँ, हंड्रेड मार्क्स में आप लोगों की वो भी आना है, तो वो भी मैं कवर करा दिया हूँ। कई सारे उसके निबंध भी मैं करा चुका हूँ, कुछ रह गए जल्दी करा दूंगा। जो भी इस चैनल पर आप लोग नए हैं इसे सब्सक्राइब कर लें। उसके साथ साथ जो आप लोग एक लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत की जा रही है, आप लोग भी अपना काम करें, ठीक है। उस आप लोगों का कुछ नहीं जाता है एक लाइक करने में, ठीक है, बस कुछ नहीं, हम लोगों का थोड़ा यूट्यूब ठीक है, इसको प्रमोट ज़्यादा करता है, बस वही चाहिए हम लोगों को, ठीक है। तो आप लोग क्या करना है, आप लोगों के जित जो बायोमोलिक्यूल्स हैं, important topics में बता दूं ऑर्गेनिक में, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स हो गया, इसको बिल्कुल पक्का कर लो, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स हो गया, उसके साथ साथ हमारा जो प्रोटीन वाला चैप्टर हो गया, उसके बाद साथ साथ जितनी भी इंपॉर्टेंट नेम्ड रिएक्शन है, रीअरेंजमेंट रिएक्शन है बीएससी की, ठीक है, रीअरेंजमेंट रिएक्शन और इंपॉर्टेंट नेम्ड रिएक्शन किसकी, क्लास ट्वेल्व की और इंटर की, उसकी बीएससी की, सारी पक्की कर लो बिल्कुल, ठीक है। और जो मैं करा रहा हूँ इसमें कम से कम तीन, नहीं तो फिर चार पांच रिपीट होंगे इसकी सेम रिएक्शन, ठीक है, रिपीट होना ही होना है। तो चलिए यहाँ से हम लोग आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। देखिए ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है, तो इसको ये इनका है जो है दो हंड्रेड मार्क्स में होता है, हम लोगों का जो है थ्री हंड्रेड मार्क्स में होने वाला है। सबसे पहला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये रिपीट करेगा। देखिए यहाँ पे दिया गया ए टू डी हमें प्रोडक्ट जो है बताना है, पहचानना है क्या बनेगा। तो देखिए यहाँ पे हम लोग पता है कि के एम एन ओ फोर वो भी बेसिक कंडीशन में, तो हमें पता है कि ये क्या करता है, सिन डाईहाइड्रॉक्सिलेशन करता है, मीन सिन पोजिशन मतलब दोनों सेम साइड में ओ एच ग्रुप ला देता है जब इसकी एल्कीन से रिएक्शन की जाती है। तो इसका मतलब दोनों एच को हटा दो, वापस जो बने एल्कीन वही हमारा ए प्रोडक्ट हो जाएगा। तो कितना आसान था, बस दोनों तरफ ए एल्कीन ले लेना, तो ये हमारा प्रोडक्ट ए हो जाएगा। उसके बाद एच टू एस ओ फोर डाला जाता है। जब एच टू एस ओ फोर डाला जाता है तो हमें पता है जब भी अगल बगल में ओ एच ग्रुप होते हैं, ठीक है, जब भी अगल बगल में ओ एच ग्रुप हैं, अगर एसिड डाल दिया गया है तो वहाँ पे pinacol pinacolone rearrangement होती है, ये कंडीशन है। अगर ओ एच अगल बगल में है, एसिड डाल दिया गया है तो उसी को pinacol pinacolone rearrangement बोलते हैं, जिससे हमारा एल्डिहाइड या कीटोन प्रोडक्ट हमारा बनता है, ठीक है। तो आगे देखिए, अब इसमें डाला गया है उसके बाद, ठीक है, किया गया है, एच टू एस ओ फोर डाला गया है, बी बना है, बी देखिए क्या बना है, एच टू निकलने के बाद। तो देखिए प्रोटोनेशन होगा जब एसिड देंगे तो इसके ऊपर कार्बोकेटाइन बनेगा, ये यहाँ से निकलेगा तो यहाँ पे कार्बोकेटाइन बना तो वही हमारा बी बन जाएगा। उसके बाद one comma two hydride shifting हुई, हाइड्राइड हो सी एच थ्री शिफ्टिंग हुई, ये शिफ्ट कर जाएगा इसके ऊपर, तो यहाँ से एच प्लस निकल जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा, इसलिए हमारा डी प्रोडक्ट बन जाएगा। तो चलिए इसको मैं मैकेनिज्म सहित डिटेल में आप लोगों को दिखा देता हूँ, उसके साथ साथ कुछ एग्जाम्पल्स और प्रैक्टिस के लिए भी जो इनमें से कोई ना कोई आ सकता है। चलिए वो हम लोग डिटेल में देख लेते हैं। तो चलिए ये मैकेनिज्म आप लोगों को देखिए है, ठीक है। मैकेनिज्म कैसे होती है, सबसे पहले प्रोटोनेशन हुआ, ये निकल गया हमारा, तब ये हमारा ए बना था, ठीक है, ए बन बी बन गया, ठीक है। जब ये बी बन गया उसके बाद मैंने क्या कहा था, सी एच थ्री शिफ्टिंग होगी, कार्बोकेटाइन बनाना तो सी एच थ्री शिफ्टिंग होगी और कोई ऑप्शन नहीं था। ये सी एच थ्री जब शिफ्टिंग हुई तो इसके ऊपर कार्बोकेटाइन ये वाला बन जाता है जो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है, इससे ज़्यादा स्टेबल है क्योंकि ये मेजो में लोन पेयर के द्वारा स्टेबलाइज है, इसी को हम लोग मेसोमेरिक इफेक्ट भी बोलते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है। ये कार्बोकेटाइन स्टेबल था इसलिए इसको सी एच थ्री को शिफ्ट होना पड़ा, शिफ्ट होना पड़ा। उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे जो है ये एच प्लस जो है ये रिलीज़ करेगा, मीन्स ये लोन पेयर अंदर की ओर शिफ्ट करेगा तो ये बना। उसके बाद जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट एच प्लस निकलने के बाद जो बनना है डी प्रोडक्ट हमारा, ये बन जाएगा कीटोन, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा। चलिए इसके ऊपर हम लोग कुछ एग्जांपल्स कर लेते हैं प्रैक्टिस के लिए। तो चलिए यहाँ से देख लेते हैं। अब देख लीजिए कि जब कभी भी देखिए आप लोग तो ये तो सुन लिए, वहाँ पे तो सिमेट्रिक था दोनों तरफ बराबर सेम कंडीशन थी, देखिए इसमें भी सेम कंडीशन है। तो देखिए जब कभी भी सिमेट्रिक ना दिया हो तो कार्बोकेटाइन आप लोगों को कहाँ से बनाना है, मीन्स एच प्लस को कहाँ देना है। देखिए यहाँ पे इस चीज़ को हम लोग सही से अगर देख लें तो देखिए इसको हम लोग सही से अगर लिखा जाए तो एक कार्बन पे दो पी एच लगे हुए हैं, दूसरे वाले कार्बन पे दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है, एक ओ एच लगा हुआ है, इस पर एक ओ एच लगा हुआ है। तो देखिए अगर यहाँ से हम लोग इस पर अटैक करा दें तो कार्बोकेटाइन यहाँ बनेगा, तो यहाँ पे क्या है, केवल किससे स्टेबलाइज हो रहा है, दो हाइड्रोजन से। अगर यहाँ पे कार्बोकेटाइन किसी तरीके से बन जाए तो ये देखिए बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन बनना है। इसका मतलब क्या होगा, हमें जानते हैं बेंजीन रिंग को सही से खोला जाए, इसके ऊपर तीन क्या होते हैं, तीन जो होते हैं डबल बॉन्ड्स होते हैं, ये इससे रेजोनेंस, ये इससे स्टेबलाइज होता है, ठीक है, इसके रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, ये बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है। इस वजह से हमें कार्बोकेटाइन कहाँ बनाना है, यहाँ। इसका मतलब क्या है, फिर हाइड्रोजन यहाँ पे होगा, फिर हाइड्रोजन ये क्या करेगा, ये हाइड्रोजन शिफ्ट कर जाएगा, ठीक है, ये वाला हाइड्रोजन शिफ्ट करेगा। तो सबसे पहले ये बना, देखिए एल्डिहाइड हमारा प्रोडक्ट बन गया हाइड्रोजन शिफ्टिंग के थ्रू। अब देखिए अगली स्टेप में दूसरा हम लोग देख लेते हैं एग्जाम्पल प्रैक्टिस के लिए। अब देखिए सेम दो दो पी एच दी, एक पी एच एक एच, तो हमें दो पी एच वाला ज़्यादा स्टेबल होगा, कार्बोकेटाइन यहाँ बनाना है। उसके बाद देखिए हाइड्रोजन ज़्यादा माइग्रेट करेगा या पी एच, तो हमें पता है पी एच का माइग्रेटिंग एप्टीट्यूड हाइड्रोजन से ज़्यादा होता है क्योंकि ये बल्कि ग्रुप है, तो ये इस पर माइग्रेट कर जाएगा, तो इस पर कार्बोकेटाइन यहाँ पे बनेगा। जब ये बना तो अब क्या होगा, जैसे ये बना तो इस पर कार्बोकेटाइन बनना होगा, जहाँ पे बगल में ओ एच लगा हुआ तो ये एच प्लस को रिलीज़ करेगा, डबल बॉन्ड बना लेगा, तो ये ऐसा कुछ एल्डिहाइड ग्रुप बना लेगा। तो देखिए एक कार्बन पे तीन पी एच आ चुके हैं, एक पे एल्डिहाइड ग्रुप बन गया। सेम देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आप लोगों को याद रखना है कि रिंग कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है।
देखिए एच सी एल ओ फोर डाला गया है, इसका मतलब परक्लोरिक एसिड में क्या हो जाएगा, एच प्लस देगा, एच प्लस देगा, एक पे प्रोटोनेशन होगा, दोनों तरफ सिमेट्रिक, इसे भी करा दो। ये जब माइग्रेट कर रहा होगा तो रिंग कॉन्टैक्ट हो जाता है, ये प्रोडक्ट नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट से भी ज़्यादा बनता है, ठीक है। अब ये प्रोडक्ट लेस बनता है जिसमें ग्रुप माइग्रेट कर जाए। सेम यहाँ पे भी, अब देखिए यहाँ पर भी सेम चीज़ होगी। अब देखिए यहाँ पे एंटी दिया हुआ है, इसलिए ये प्रोडक्ट ना बन के हमारा ये प्रोडक्ट बनता है, क्योंकि ये जब निकल रहा होता है उसका बैक साइड अटैक इसमें, ठीक है, प्रेफरेबल होता है, एंटी अटैक ज़्यादा, ठीक है, प्रेफरेबल कंडीशन होती है, क्योंकि उसमें जो होता है ओवरलैप अच्छी होती है, ठीक है। तो उसी तरीके से आप लोग लास्ट वाला भी देख सकते हैं, सेम क्वेश्चन ये वाला भी। अब यहाँ पे भी अटैक कराना है, फिर सी एच थ्री को माइग्रेट करा के एल्डिहाइड कीटोन बना लेना है, ठीक है। ये आप लोगों का क्वेश्चन हो जाएगा, तो आप लोग यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले जो भी आप इस चैनल पर नए हैं इसे सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करें, कम से कम एक लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत की जा रही है, तो आप लोग कम से कम एक लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। आप लोगों की पंद्रह नंबर में दी हुई है, पाँच पाँच नंबर की है एक रिएक्शन है। देखिए सबसे काफ़ी ईजी रिएक्शन है, कौन से आप लोगों को दिख रहा होगा। जब भी फिनॉल की अभिक्रिया किसी क्लोरोफार्म के साथ की जाती है बेसिक कंडीशन में, तो हमें पता है कि आर्थो पोजिशन पर एल्डिहाइड ग्रुप आ जाता है। इस अभिक्रिया को हम लोग जानते हैं कौन से नाम से, रीमर टीमन रिएक्शन के नाम से जानते हैं। काफ़ी फेमस इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ठीक है, इंटरमीडिएट की क्लास ट्वेल्व की। तो चलिए हम लोग इसकी मैकेनिज्म डिटेल में हम लोग देख सकते हैं। तो चलिए ये देख लीजिए, इसका फाइनल प्रोडक्ट जो बन जाएगा हमारा आर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड, या तो इसी को क्या बोलते हैं, सैलिसिल्डिहाइड के नाम से जानते हैं। तो चलिए देखते हैं इसकी मैकेनिज्म। तो हमें पता है कि क्लोरोफार्म पड़ा है, तो क्लोरोफार्म के ऊपर हमें पता है तीन सी एल लगे होते हैं, एक हाइड्रोजन लगा होता है। तो हमें पता है कि क्या तीनों ही C L electron withdrawing nature के हैं, माइनस आई इफेक्ट लगा रहे हैं, तो जिसकी वजह से होगा क्या, ये एच प्लस का निकलना काफ़ी आसान हो जाता है। इसका मतलब ये काफ़ी एसिडिक होता है। पड़ा क्या हमारे पास बेस, तो ये क्या करता है, एच प्लस को निकाल लेता है। इसके ऊपर कार्बन के ऊपर क्या आ जाएगा, माइनस चार्ज, तो तीन तीन सी एल लगे हुए हैं, ठीक है। अब देखिए अब क्या अगली स्टेप में होता है, ये क्लोरीन इलेक्ट्रॉन लेके निकल जाता है, जिसकी वजह से इसके ऊपर क्या आ जाता है, कार्बन के ऊपर दो लोन पेयर बन जाते हैं। इसी को हम लोग कार्बीन के नाम से जानते हैं। तो ये हमारी क्या बनती है, कार्बीन। तो ये रिएक्शन कौन सी होती है, इसका मतलब जो है हमारी रीमर टीमन रिएक्शन जो होती है कार्बीन इंटरमीडिएट के थ्रू होती है। तो अगर पूछ ले आप लोगों से which one of the following two goes via the carbene intermediate, तो आप लोग बता सकते हैं कि रीमर टीमन इसमें एक एग्जाम्पल हमारा हो जाएगा। तो चलिए अगली स्टेप में कौन सी है, अगली स्टेप हमें पता है क्या बेसिक कंडीशन में रिएक्शन हो रही है, तो इसके एच प्लस को निकाल लेगा। हमें पता है कि फिनॉल जो है काफ़ी ज़्यादा एसिडिक होता है और फिनॉल से ज़्यादा हमारा फिनॉक्साइड होता है, ठीक है, स्टेबल। ये भी रीज़न एक क्वेश्चन आता है। दूसरी चीज़, फिनॉल काफ़ी एसिडिक होते हैं क्योंकि गैस क्योंकि ये क्या करते हैं, इसके जो लोन पेयर होते हैं पूरी रिंग में डिलोकलाइज हो सकते हैं, मिस घूम सकते हैं, जिसकी वजह से एच प्लस को निकालने के बाद काफ़ी ज़्यादा स्टेबल हो जाते हैं, रेजोनेंस कर सकते हैं काफ़ी ईजिली, ठीक है, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होते हैं।
अब देखिए फिनॉल इतना स्टेबल नहीं होता क्योंकि इसके ऊपर लोन पेयर जब होता है अंदर रेजोनेंस करता है तो इसके ऊपर ऑक्सीजन के ऊपर प्लस चार्ज आ जाता है, और हमें पता है किसी भी इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एलिमेंट के ऊपर अगर प्लस चार्ज आ रहा है तो वो डिस्टेबल होता है, इसलिए एच प्लस को निकालने के बाद ज़्यादा कंफर्ट होता है, इसलिए फिनॉक्साइड ज़्यादा स्टेबल होता है। तो यही चीज़ भी यहाँ पे अंदर की ओर अटैक किया आर्थो पोजीशन से, हमें पता है ये सब क्या होते हैं, आर्थो पैरा डायरेक्टर होते हैं, तो आर्थो पोजीशन से अटैक करेगा। अब आर्थो पोजीशन से अटैक करने के बाद ये कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा, आप क्या करेगा अगले स्टेप में ये प्रोटॉन को खींच लेगा, तो ये अंदर की ओर इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज चला गया। अब देखिए इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज जो हमें पता है रिएक्शन हम लोग बेसिक कंडीशन में करा रहे हैं, तो OH पड़ा ही हुआ है, ये अंदर अटैक करेगा, Cl को बाहर निकालेगा, ये हुआ। अगली स्टेप में ये इससे खींच लेगा, ये ऑक्सीजन अंदर की ओर Cl को बाहर कर देगा, एल्डिहाइड बन जाएगा। अब देखिए यही आर्थो पोजीशन केवल बनता है, क्यों केवल आर्थो प्रोडक्ट बनता है, ऐसा क्यों? हमें पता है कि यहाँ पे जो H है इसके साथ क्या करता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेता है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होता है, केवल केवल आर्थो प्रोडक्ट ही डोमिनेट करता है। चलिए तो दो दो आप लोगों की इस पर काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस हो गई, इस टाइप के जो भी क्वेश्चन आएगा आप लोग से छूटेंगे नहीं। चलिए अगली हमारी named रिएक्शन ये एक और है, जब भी एल्डिहाइड के दो मोल, हमें पता है फॉर्मेल्डिहाइड ही अगर ले लें, अगर बेसिक कंडीशन में इसकी रिएक्शन कराते हैं एन ए ओ एच या के ओ एच के साथ, तो हमें पता है एक मोल क्या एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, दूसरा मोल एल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है, दूसरा मोल एसिड एक एल्कोहल इसमें कन्वर्ट हो जाता है। इसी रिएक्शन को हम लोग किस नाम से जानते हैं, Cannizzaro reaction के नाम से जानते हैं। लेकिन जब कभी भी एल्डिहाइड ग्रुप दोनों सेम, ठीक है, एक ही मॉलिक्यूल में प्रेजेंट हो, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, इंट्रामोलिकुलर Cannizzaro बोलते हैं। तो यहाँ पर इंट्रामोलिकुलर Cannizzaro का ही एग्जांपल दिया था। तो इससे क्या बन जाएगा, एक मोल इसका अल्कोहल बन जाएगा, दूसरा मोल एसिड का बन जाएगा, मीन्स कार्बोक्सिलिक एसिड। हमें पता है नेगेटिव रहेगा इसके ऊपर, क्यों? क्योंकि हमें पता है बेसिक कंडीशन दी गई, एसिड नहीं डाला गया है, तो ये प्रोडक्ट बना के छोड़ देना, जो भी गलती से एच डाल के आएंगे वो गड़बड़ कर देंगे क्योंकि एसिड डाला ही नहीं गया है। तो चलिए इसकी मैकेनिज्म देख लेते हैं डिटेल में। तो चलिए ये हम लोग देख सकते हैं, इसकी मैकेनिज्म भी हम लोगों को करना है। तो हमें पता है कॉन्सेंट्रेटर, ये देखिए हमारा फाइनल प्रोडक्ट बना। अब देखिए मैकेनिज्म में हमें पता है कि दोनों में ही ऑक्सीजन डबल बॉन्ड लगा हुआ, तो ये क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्राइंग है। तो ये इलेक्ट्रॉन को खींच रहे होंगे, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, ये हाइड्रोक्साइड अंदर की ओर अटैक करेगा, अटैक करेगा तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा। अगले स्टेप में ये अंदर की ओर जाता है, प्रोटॉन को, ठीक है, रिलीज कर देता है। प्रोटॉन को रिलीज कर देगा तो हमें पता है इसके ऊपर नेगेटिव आ रहा है, तो ये क्या कर लेगा, यहाँ पे हाइड्रोजन कार्बन को शिफ्ट कर देगा। तो ये शिफ्ट किया, हमें पता है कि अंदर एन ए प्लस पड़ा है, तो ये एन ए प्लस से नेगेटिव को स्टेबल कर देगा। अगली स्टेप में क्या करता है कि ये जो है अगला प्रोटॉन इससे खींच लेता है। देखिए अब दूसरी चीज़ इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं कि जैसे क्या हो, ये मान लेते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड बन चुका है हमारा, अब ये क्या हमारा बेस है, तो एसिड बेस हमें पता ही है क्या होता है, जब भी बेस प्रेजेंट होता है एसिड के एच प्लस को प्लस को खींच लेता है, इस वजह से क्या करता है इसके एच प्लस को निकाल देता है, जिसकी वजह से इस पर शिफ्ट हो जाता है। तो देखिए क्या बन गया हमारा अगली स्टेप में, प्रोटॉन एक्सचेंज से हमारा एक मोल क्या तुम्हारा अल्कोहल का बन गया, दूसरा मोल किसका बन गया, इसके साल्ट का बन गया। अगर एसिड डाला गया है तब तो ये तुम्हारा कार्बोक्सिलिक एसिड फॉर्म में पाया जाएगा, वरना साल्ट के फॉर्म में हमें लिखना है। तो हमारे क्वेश्चन में क्या है, एसिड नहीं डाला गया था इसलिए साल्ट के फॉर्म में आंसर देना है।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, ये दिया गया है अल्कोहलिक बेस की प्रेजेंस में हीट किया गया है, तो ये कौन सी रिएक्शन है? तो हमें पता है ये एलिमिनेशन रिएक्शन का एग्जांपल है। तो देखिए एलिमिनेशन रिएक्शन में भी आप लोगों को पता है एक तो सेटजेफ प्रोडक्ट बनता है, दूसरा हाफमैन प्रोडक्ट बनता है। तो स्ट्रॉन्ग बेस कंडीशन दी गई है, तो देखिए यहाँ पे कौन सा प्रोडक्ट बनना चाहिए, ये हमें पता है कि कोई स्ट्रॉन्ग या तो कोई लिविंग ग्रुप बैड तो है नहीं, जहाँ पे थोड़ा पुअर लिविंग ग्रुप होते हैं वहाँ पे हाफमैन एलिमिनेशन प्रोडक्ट बनता है, लेकिन यहाँ पे हमारा सेटजेफ बनना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे होगा क्या, हमें पता है सी एल निकलेगा, तो सी एल निकलेगा जब इसके ऊपर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये क्या हुआ, इवन एलिमिनेशन हुआ। उसके बाद क्या होगा, क्योंकि हाइड्रोजन तो है नहीं बगल वाले कार्बन पे, तो जब है नहीं तो क्या करेगा ये हाइड, ये हमारा C H three group shift हो जाएगा। जब शिफ्ट हो जाएगा तो हमारा क्या बनेगा, देखिए इस कार्बन सी एच टू के ऊपर एक सी एच थ्री माइग्रेट करके चला गया, इसके ऊपर दो सी एच थ्री पहले से लगे हुए हैं, तो इसके ऊपर कार्बोकेटाइन बना। अब केवल इस देखिए हाँ इस पे माइग्रेट करके गया था, तो इससे जुड़ा हुआ सी एच थ्री, इसके जस्ट बगल वाले के पास क्या है, सी एच टू में हाइड्रोजन ग्रुप है, तो ये हाइड्रोजन को निकालेगा, यहाँ पे एल्किन बन जाएगी। एक एल्किन यहाँ से बन सकती थी ये वाली, दूसरी एल्किन जो है इधर वाला जो है कार्बन क्या करे हाइड्रोजन को निकाल दे तो इधर से बन सकती थी। तो हमें पता है देखिए कौन कौन हमारे पास ऑप्शन आए, एक तो एल्किन ऊपर से बन सकती थी, ठीक है, C H two C H three migrate करके ये गया, दूसरी क्या बन सकती थी, एल्किन हमारी ये बन सकती थी सी एच, ठीक है, double one C H three, तो ठीक है ये बन सकती थी। तो हमें पता है मोस्ट सब्सटीट्यूटेड एल्किन ही हमारा मेजर प्रोडक्ट होता है अकॉर्डिंग टू सेटजेफ, तो हमारा इसका मेजर प्रोडक्ट यही बन जाएगा। तो चलिए मैं सेटजेफ रूल के आप लोगों को एप्लीकेशन दिखा देता हूँ। तो चलिए ये आप लोग देख सकते हैं, देखिए कभी भी कार्बोकेटाइन बने तो उसके पास चांसेस होते हैं कि किधर से भी हाइड्रोजन को निकाल सकता है। आप देखिए वहीं से निकालता है जहाँ पर मोर सब्सटीट्यूटेड एल्कीन बने। तो देखिए इसके पास तीन ऑप्शन है, एक ये निकाल दे, एक ये निकाल दे, एक ये निकाल दे, ठीक है। मतलब समझ लीजिए कि मैंने क्लोरीन को निकाल चुका हूँ या ब्रोमीन को मैं निकाल चुका हूँ। अब देखिए इसके पास तीन ऑप्शन है, जब फर्स्ट वाले को निकाल, फर्स्ट वाला ये है, इसको निकाल दे तो ये एल्कीन बनी। तो एल्कीन की स्टेबिलिटी अभी मैं बताऊँगा कैसे चेक करेंगे। उसके साथ देखिए दो नंबर वाला, इसमें ये प्रोडक्ट बना, तीन नंबर वाला ऊपर से बना। तो देखिए जब भी ये कार्बन कैसा है, S P two, S P two carbon से जुड़े हुए कार्बन पे हाइड्रोजन गिन लो बस, तो जितना ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन्स होते हैं, ठीक है, हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट की वजह से उतना ज़्यादा स्टेबल एल्कीन होती है। तो देखिए यहाँ पे गिन लेते हैं, इस कार्बन के डब, ये जो कार्बन का डबल बॉन्ड है इसके चारों ओर हाइड्रोजन देख लो, दो इधर लगे हुए हैं, एक इधर, तो तीन अल्फा हाइड्रोजन मिल रहे हैं। इस एल्कीन पे देखो तो इससे जुड़ा हुआ कार्बन ये, तो इसके ऊपर तीन अल्फा, तीन इसके अल्फा, एक ये, कितना तीन तीन छः सात अल्फा हाइड्रोजन बने हुए हैं। इसको देखिए तीन छः तीन नौ दो ग्यारह, ग्यारह अल्फा हाइड्रोजन बने। आप लोगों को पता चल गया होगा कौन सा सबसे ज़्यादा स्टेबल है। देखिए ऊपर लिखा भी है, तो मेजर प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा यही बनेगा, सबसे ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट ही मेजर बनेगा हमारा, ठीक है। ये हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट से आप लोग इसकी स्टेबिलिटी देख सकते हैं अल्फा हाइड्रोजन को गिन के, ठीक है, ये सबसे आसान है। तो चलिए ये आप लोगों का पक्का हो गया होगा। उसी तरीके से ये भी आप लोग देख सकते हैं Haffmann versus saytzeff rule. तो देखिए यहाँ से ब्रोमीन निकलेगा, कार्बोकेटाइन यहाँ आएगा, तो एक बार हाइड्रोजन यहाँ से निकल जाए या ऊपर से निकल जाए या तो हाइड्रोजन यहाँ से निकले, तो उसी हिसाब से सेलेक्टिविटी आप लोगों को दिखाई गई है।
देखिए हाफमैन कब बनेगा, जो काफ़ी, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बेस लेंगे, काफ़ी बल्कि बेस, तब हमारा हाफमैन का प्रोडक्ट मेजर बनता है। वरना सेटजेफ, ये उल्टा दिखा गया, सेटजेफ ये होगा, हाफमैन वो होगा, ठीक है, समझ गए ना। तो यहाँ से देख लीजिए क्या है, बल्कि बेस जब भी यूज़ होगा तो क्योंकि बल्कि बेस हिंड्रेंस के जगह पे अटैक नहीं कर पाएगा, इसलिए साइड से निकाल देता है, तो साइड से बल्कि प्रोडक्ट हमारा ये बनेगा। इसी का जब लेस सब्सटीट्यूटेड एल्किन बनती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, हाफमैन प्रोडक्ट बोलते हैं। मोर सब्सटीट्यूटेड को हम लोग बोलते हैं सेटजेफ प्रोडक्ट, ठीक है। जब स्ट्रॉन्ग बेस होगा तो हमारा सेट क्या बनेगा, स्ट्रॉन्ग बेस में हाफमैन बनेगा, जब नॉर्मल बेस आएगा तो हमारा सेटजेफ प्रोडक्ट ही बनेगा। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, give an account of the Wittig reaction. Wittig reaction को हमें समझाना है। तो विटिग रिएक्शन क्या होती है, जब भी हमें पता है फास्फोनियम येलाइड एल्डिहाइड या कीटोन से अभिक्रिया करते हैं तो एक एल्किन बनाते हैं। तो हम क्या करें, पी पी एच थ्री, ठीक है, पी पी एच थ्री का कोई भी येलाइड ले लें, मान लेते हैं सी एच टू है, जब ये एल्डिहाइड या कीटोन से अभिक्रिया करते हैं तो ये यहाँ से ऑक्सीजन के साथ ये निकल जाता है, तो ये जो है सी एच टू जो है इस पर छोड़ जाता है, तो R C S double one C S two, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, विटिग रिएक्शन बोलते हैं। चलिए इसको मैं डिटेल में समझा देता हूँ आप लोगों को। तो चलिए देखते हैं यहाँ से। तो यहाँ से आप लोगों को क्या दिख रहा है, ये फास्फोरस, ठीक है, ये क्या करेगा, अंदर की ओर अटैक करके हेलोजन को रिमूव करेगा, एक एस एन वन रिएक्शन दिखाएगा या एस एन टू रिएक्शन दिखाएगा, ठीक है। तो एस एन टू रिएक्शन के थ्रू तो हमारा ये बना, अगली कंडीशन, अगली स्टेप में हमारा बेस पड़ा हुआ, तो यहाँ से निकालेगा तो नेगेटिव चार्ज आएगा, इसके ऊपर नेगेटिव, इसके ऊपर पॉजिटिव, इसी को हम लोग येलाइड के नाम से जानते हैं, अगल बगल पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज उसे येलाइड बोलते हैं। अब देखिए ये येलाइड बन गया, मीन्स डबल बॉन्ड बन चुका है दोनों के बीच में। अगली स्टेप में चलिए इसकी मैकेनिज्म में थोड़ा सिंपल वे में दिखा दूँ आप लोगों को यहाँ से, ठीक है। इस तरीके से आप लोग इसकी मैकेनिज्म देख लीजिए। आमने सामने किसको कर देना है, जो कार्बोनिल आ रहा हो या एल्डिहाइड का हो या कीटोन का हो उसको, और पी पी एच थ्री को ऊपर रख देना है, सी एच टू ग्रुप को नीचे रख देना है, या नेगेटिव ये पॉजिटिव। तो हमें पता है नेगेटिव ये ज़्यादा स्टेबल होती है, ये बाद में अटैक करेगा, ये यहाँ से पहले अटैक करेगा। अब देखिए अगली स्टेप हमारी ये कुछ नीचे दी गई है तो ये बनी, ठीक है। अब अगली स्टेप में ये क्या करके इसे साइक्लाइज कर लेता है। साइक्लाइज करने के बाद क्या होता है तुम्हारा, अब तुम्हारा एलिमिनेशन हो जाता है फास्फोनियम का। देखिए ये तुम्हारा निकल जाता है, ये अंदर की ओर खींचा, ये इधर से अपना इलेक्ट्रॉन खींच लेता है, साइक्लाइजेशन के थ्रू ये तुम्हारा निकल जाता है, ये तुम्हारा एल्कीन छोड़ जाता है। अब देखिए एल्कीन भी कौन बनेगी, हमें पता है एक जेड एल्कीन बनती है, एक ई एल्कीन बनती है, तो हमें कौन बनाना है, जब कभी भी, ठीक है, जब कभी भी क्या हो, स्टेबल येलाइड हो तो हमारा, ठीक है, ई एल्कीन बनता है। स्टेबल का मैं एग्जांपल आप लोगों को बता दूं, जैसे कि मान लेते हैं हमारा क्या है, ऐसे ले लेते हैं, ठीक है, पी पी एच थ्री, ठीक है, इससे जुड़ा हुआ है कार्बन, उस पर क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्राइंग ग्रुप लगा हुआ है, एक हाइड्रोजन लगा हुआ है, कुछ भी लगा हो सकता है। अब ये क्या हमारा बना हुआ है, ये हमारा एक स्टेबल येलाइड्स बना हुआ है, क्योंकि इस पर इलेक्ट्रॉन विड्राइंग ग्रुप लगा हुआ है जो इसके नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज कर रहा होगा। तो ये हमारा प्रोडक्ट जो देगा एल्कीन देगा ई, मान लेते हैं यहाँ पे हाइड्रोजन लगा हुआ है, तो ये हाइड्रोजन और यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है, तो इस सी एच थ्री के जस्ट एंटी जाएगा C double O E T group, दूसरा हाइड्रोजन इधर आ जाएगा, इसे हम लोग ई एल्कीन बोलेंगे। अगर ये स्टेबल ना होता, यहाँ पे कुछ सी एच थ्री वगैरह होता, तो ये हमारा उधर ना लग के सी एच थ्री इधर लग जाता है, मीन्स जेड एल्कीन देता है। ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। हो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या दिया हुआ, कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन। तो इसमें केवल ब्रोमीन का एडिशन दिखाना और कुछ नहीं। तो सबसे पहले क्या करेगा, ब्रोमीन जो है साइक्लाइज हो जाएगा कि थ्री मेंबर की रिंग बनेगा, कार्बोकेटाइन बनेगा, ये अंदर से निकल रहा होगा तो अगला ब्रोमीन जो है यहाँ पे अटैक कर देगा, ठीक है। दूसरा वाला जो ब्रोमीन था निकला हुआ वो यहाँ पे अटैक कर देगा। तो एक प्रोडक्ट हमारा क्या बना, एक बार ब्रोमीन यहाँ पे आ जाए, दूसरा ब्रोमीन यहाँ पे आ जाए, या ये अंदर की ओर तुम्हारा क्या करेगा, इसको रेजोनेंस कर सकता है। तो ये यहाँ पे क्या कर देगा, देखिए ब्रोमीन वो उधर चला गया, यहाँ पे डबल बॉन्ड बन गया, यहाँ पे कार्बोकेटाइन बन गया, तो अगला नेगेटिव, फिर ब्रोमीन यहाँ पे यहाँ अटैक कर दे, तो दोनों प्रोडक्ट क्या बन जाएंगे, वन कामा फोर ब्रोमीन बन सकता है, वन कामा टू ब्रोमीन बन सकता है, ये दोनों जो है प्रोडक्ट आप लोगों के बन जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अगली स्टेप क्या कह रहा है, अगली बार में दिखाया गया है हमें एल्कीन के ऊपर बी एच थ्री, उसके बाद एच टू ओ टू एन, ठीक है, परऑक्साइड डाला गया है बेसिक कंडीशन में। तो ये हमें पता है कौन सी रिएक्शन है, Hydroboration रिएक्शन है फॉलोड बाय oxidation. तो Hydroboration फॉलोड बाय oxidation, तो हमें पता है Hydroboration में करता क्या है, बी एच, देखो किस तरीके से इसका योग होता है। एल्कीन जो है जिधर लेस सब्सटीट्यूशन हो, मीन्स जिधर कम हाइड्रेंस हो वहाँ पे बी एच टू चला जाता है, हाइड्रोजन अपना दूसरी तरफ ट्रांसफर कर देता है, डबल बॉन्ड खत्म। पहले स्टेप में ये बनता है। उसके बाद जब परऑक्साइड डाल देते हैं एच टू ओ टू, तो यहाँ से क्या बन जाता है, जहाँ पे बी एच टू लगा वहीं पे ओ एच लगा देते हैं, इसी को बोलते हैं क्या, हाफ, ये तुम्हारा Hydroboration फॉलोड बाय oxidation. चलिए इसकी मैकेनिज्म देख लेते हैं, मैकेनिज्म पूछा हुआ है, केवल कंप्लीट करना है रिएक्शन को, मैकेनिज्म तो नहीं कह रहा। चलिए फिर भी मैं आप लोगों को मैकेनिज्म दिखा देता हूँ। चलिए जो मैंने वहाँ पे दिखाया था आप लोग यहाँ से भी देख सकते हैं, उसके बाद परऑक्साइड की इफेक्ट में भी देख सकते हैं, ज़्यादा स्टेबल ये तुम्हारा बनेगा, ठीक है, रेडिकल वो ज़्यादा प्रोडक्ट मेजर बनेगा। तो चलिए अब इसके हम लोग Hydroboration देख लेते हैं, ठीक है। Hydroboration में आप लोग देख लीजिए ये बना, उसके बाद तुम्हारा फाइनल प्रोडक्ट अल्कोहल बना। इसके मैकेनिज्म देख लेते हैं। देखिए मैं देखिए मैकेनिज्म मैंने, मैंने क्या बताया, जब भी ये हमारा बोरान जुड़ जाए उसके बाद क्या होता है, परऑक्साइड, क्योंकि परऑक्साइड हमें पता है ओ ओ एच एच होता है, बेस पड़ा था, एच प्लस को निकाला जाएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा। तो हमारा बना क्या, जब जैसे ही बोरान हमारा बना, देखिए कैसे बना था हमारा वहाँ पे, तो हमें पता था एक तरफ आर लग गया था, दूसरी तरफ क्या सी एच टू ए बी एच टू आ गया था, ठीक है। अब ये इस पर अटैक करेगा, अटैक करने के बाद हमारा देखिए आर किसके थ्रू मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को, आर ई के थ्रू आप लोग समझ लीजिए, वो हम लोगों का प्रोडक्ट जो बना आर के थ्रू। अब ये इस पर आया, ये हमें पता है परऑक्साइड लिंक जो होती है काफ़ी वीक होती है, तो ओ एच जो है तुरंत निकल के जाएगा, जिसके ऊपर ऑक्सीजन के ऊपर प्लस चार्ज आ रहा होगा, जिसकी वजह से तुरंत माइग्रेट कर जाएगा, क्योंकि हमें पता है इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के ऊपर कभी भी पॉजिटिव चार्ज स्टेबल नहीं होता है। तो देखिए अगली स्टेप हमारी क्या बनी, अगली स्टेप ये बनी, सेम फिर आएगा बोरान के ऊपर अटैक करेगा, फिर ओ एच निकलेगा हमारा ये, फिर तुम्हारा आर जो है माइग्रेट कर जाएगा दूसरे ओ एच के ऊपर, ठीक है, ओ के ऊपर। उसी तरीके फिर से ये तुम्हारा परऑक्साइड आएगा अगली स्टेप में, देखिए फिर आया, फिर अगली स्टेप में क्या होगा, ये लिंक टूटेगी, फिर ये आर ग्रुप माइग्रेट हो जाएगा। तो देखिए क्या बन चुका है, बी के ऊपर जितने भी हैं सब ओ आर तीन आ चुके हैं। अब क्या करना आप लोगों को, बस हाइड्रोलिसिस कर देना, वाटर डाल देना। तो हमें पता है देखो वाटर कैसे आएगा, तो हमें पता है क्या, तीन तीन हमारे के ऊपर हमारे पास क्या है, बी ओ आर लिंकेज हैं, तो ये नेगेटिव चार्ज आएगा, तो बोरान के ऊपर क्या आएगा, देखिए हमें पता है वाटर क्या देता है, एच प्लस और ओ एच माइनस देता है।
ठीक है, तो हमें पता है ये नेगेटिव चार्ज खींच रहा है तो प्लस चार्ज बोरान के ऊपर आ रहा होगा, तो ओ एच सारे किस पे बोरान पे आ जाएंगे। इसका मतलब तीन ओ आर निकले, तीन ओ एच बोरान के ऊपर आ चुके हैं। तो बी एच थ्री, ये बी ओ एच का होल थ्राइस बना लेगा हम, जिसे बोलते हैं H three B O three orthoboric acid. इसी को आंटी या रोज किलर के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए वहाँ पे दूसरी तरफ क्या, इसके ऊपर क्या आ जाएगा, ये निकल के गया ना, अब देखिए ये निकल के गया ना तो एच प्लस इससे आ जाएगा, तो अल्कोहल बन जाएंगे तीन मोल्स, यही हमारा फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा। अब चलिए अपनी अगली ये रिएक्शन देख लेते हैं। देखिए जब भी एल्कीन दी हो प्लस, ठीक है, हमारा पेरोक्साइड दिया हो, जब भी एल्कीन प्लस पेरोक्साइड मिल जाए हम लोगों को, बस क्या इपॉक्सीडेशन कर देना है, हम्म, बस स्ट्रैंड रिंग ना हो, ठीक है, वहाँ पे बेयर विलिगर ऑक्सीडेशन हो जाता है, वो भी आप लोगों को बताऊंगा मैं। तो चलिए बस यहाँ पे प्रोडक्ट हम लोगों का क्या बनना था, एल्कीन की जगह पे बस यहाँ पे क्या करना था, तोड़ के ऑक्सीजन लगा देना था। इसके मैकेनिज्म भी देख लेते हैं चलिए हम लोग। तो चलिए जब भी, जब कभी भी देखिए ये है हमारा, ये हमारे पेरोक्साइड्स हो सकते हैं, ठीक है। तो ये पेरोक्साइड्स एम सी पी ये मिल सकता है, एच टू ओ टू मिल सकता है, ये सब मिल सकते हैं, ठीक है, एम सी पी बी ये सब वगैरह। तो देखिए यहाँ पे एल्कीन है, होता क्या है कि ये जो वाला जो ऑक्सीजन होता है पेरोक्साइड का, अब देखिए ये इस तरीके से पेरोक्साइड बनता है, इसको सही से देख लें अगर, ये खुला रखा हुआ है, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से बनता है, ये लोन पेयर इसके फ्री होते हैं क्योंकि ये इसके वाले लोन पेयर बिजी होते हैं इसके साथ रेजोनेंस में, ठीक है। ये वाले फ्री होते हैं, ये अटैक करता है इधर, ये वापस इधर अटैक करता है, साइक्लिक अटैक होता है, इसलिए ये हमारा प्रोडक्ट बन जाता है। ये सिंपल था, केवल एक स्टेप की मैकेनिज्म भी है। तो देखिए ये लोग आप लोग कर सकते हैं, बस डायरेक्ट आप लोगों को प्रोडक्ट बना देना है। अब देखिए एक और रिएक्शन हम लोगों की है, इसको भी देख लेते हैं। लास्ट कह रहा है क्या, टालुइन के जो साइड चेन ब्रोमिनेशन बताना है, ठीक है। साइड चेन ब्रोमिनेशन कब होगा, तो हमें पता है कि जब भी, हम्म, बेंजीन, तो अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि टालुइन की साइड चेन में ब्रोमिनेशन बताना, तो हमें पता है टालुइन का फार्मूला क्या था, ये C H three. Side chain bromination का मतलब हमें प्रकाश के में इस लाइट की उपस्थिति में रिएक्शन कराना होगा। ब्रोमिनेशन कह रहा तो बी आर टू डाल दो, तो ब्रोमीन क्या होगा, केवल साइड चेन पे आता है, C H two B R बन जाएगा। फिर स्टेप रिएक्शन करा, एक और हाइड्रोजन हटेगा, तो इस तरीके से ये रिएक्शन होती चली जाएगी। तो चलिए इसको भी हम लोग मैकेनिज्म के थ्रू देख लेते हैं। तो चलिए ये आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, ये सनलाइट के प्रेजेंस में ब्रोमिनेशन हो जाता है, हमारा बेंजाइल ब्रोमाइड बन जाता है। अगर ठीक है सनलाइट ना दी होती, कोई लुईस एसिड दिया होता, तो हमें पता है ब्रोमिनेशन कहाँ आर्थो और पैरा पोजीशन पे होता है। इसमें मोस्ट डोमिनेट जब सी एच थ्री, क्योंकि एल्का ये क्या है रिलीजिंग ग्रुप है, आर्थो पोजीशन पे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रिलीज करेगा पैरा के कंपेयर में, इसलिए इसमें आर्थो प्रोडक्ट मेजर बनता है, या इसका आर्थो दिखाया नहीं गया, वो ज़्यादा मेजर प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग एंड करते हैं। होप ये lecture आप लोगों को पसंद आया होगा। इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। आप लोग अपने जो ठीक है टॉपिक्स जो भी हैं आप लोग चाह रहे हैं वो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उनको आगे डिस्कस कर लूँगा जो भी टफ लग रहे हों, ठीक है। Thank you.